प्यारे बच्चों, अब हम लोग इस चेप्टर की जो सवाले लगाएंगे, वो जो है दो टापिक, तेन टापिक पर डिपेंडे रहेंगी, तो मेरी इच्छा है कि जैसे जो बच्चे थोड़ा आजकर में आ रहे हो, उनके लिए थोड़ा सा सूत्र का दर्सन करा दें, आप स पार्मुले जो अब इस्तिमाल होंगे वो कुछ इस तरह से हैं, देखिए, मीटर से तूऐ, एक बला है मीटर से तूपरिपत, और इस चर्टर में, मीटर से तूपरिपत, से लंतरानी हम लोगोंने लड़ी है, मीटर से तूपरिपत, जब भी जो सवाल में चर्चा में ठीक है तो जहां दीजेगा अभी तक जो सवाले थी मिक्सप कम कम 15 सूत्रों पर से अब एक सूत्र पर जो है शर्चार परफपन सवाल है इसी हो जा रही है और हाँ मीटर से तुपरफपर और विढ़ों आपी बद एक सवाल पका जम में आती है यह जान लीजे और कखिन नही जहां से देखिए सा माइनस यल बटायल गुड़े आत यही सूत्र का प्रियोग करेंगे और प्यारे बच्चों इसे सूत्र की सहायता से मीटर से तुपरफपर की कोई भी सवाल इस्तेबाल हो जाएगी लग जाएगी एक सूत्र चार सवाल ऐसे ही है एक और परिपस का हम जो दर्सर कराने जा रहे हैं विवाव मापी और जो विवाव मापी है बीठा सोचो जो बच्चे लेट लेट लपेट क्लास जॉइन के हो उन्हें के लिए सूत्र लिख दे रहे हैं कि जिससे कम सवाल तो आ जाए और मेरा भरकस प्रियास है कि इस हपते यह चैप्टर करूंगा जहां जो भी पढ़ाओंगा सब करें थूस दूंगा दिमकवा में लुगियत विवाव मापी विवाव मापी में सेल का अग्यात बिल्दुत वाहत बल जो बरबढ़िए यहां दो चीजे पारिपज का अग्यात विभुवांतार शाजो रहे हैं चाहे एडैस रहे चाहे वी डैस रहे दोनों कहीं फार्मूला इअपारं कैटल एल इंटू इसमाल एल इसी सूथ का प्रियोग करेंगे और मेरे साथियों मात्र दो सूथ पर लिखा हो और कम से कम दस सवाल लगेगी तो आप समझ रहे हैं कि अब इस चैप्टल जी सवाले आपके सामने शरण बुले तो हदुआ मिलने वाले हैं अभी तक सवाले प्रत्रियों सही हो जाएं कि जा आप नियाम फला नाध्यम का ऐसे राते थे तो कशेर हो जाती थी अब दो ही सूत्वर कभी सवाल में मीटर से दुग चर्चा करेगा खुपडिया में ये सूत्र तो कौन क्या कहा हैं कैसी किस तरह से है को घौर वर्माईएघा यहाए नियुक इसमालियल का मतलब है आप जाते रहे हैं सवाल में दोनों के केस में इसमालियल सुनने विछ चेक किस्थती जैसे कहेगा. दारा मापी में दस से वी दूरी पर सुनने विच्छेक की इस्तिती पता चलती है इसका मतलब दैति इसमाल यल भरगवान और तुरंट उसको लिख देना ओम इसमाल यल बराबर इतना ओके भरती मैं हो जाओ कुझा पार्थ महीं करती हूँ तो यहाँ हैं दो जड़ा इसमाल यल मतलब धारा मापी की सुनने विच्छेक वाले इस्तिती का मान इसमाल यल माने धारा मापी में सुनने विच्छेक इस्तिती दौर समझेगा वाला मान सबीरों को समझ में आ रहा ही हम क्या लिखे हुए है और केटलार मतलब प्रतिरोद बाक्स से जितना प्रतिरोद निकाले कहें वो जो है प्रतिरोद बाक्स से दस उनका प्रतिरोद निकाल रहा है तो भूलें तार बराबर दस ओगे और बराबर प्रतिरोद बाक्स से सुर्या मेहेगा निकाला गया प्रतिरोद प्रमारिक सिल्का विद्दुत वाहक बल करते लिए परिपत की संपूर लंबाई पाम क्या है ये बताएं तो आप अगर इन चीजों का ध्यान रखोगे तब सवाल समझ में आ जाएगी दोर से देखो जरब एक बार फिर से समझ वीजिए प्यारे बच्चों हमको अब दो जो है प्यारे और खुबसूरत थोड़ा मलाई टापिक पर सवाले लगानी है जैसे की हम अब चर्चा करेंगे मीटर सेतु की और फिर चर्चा करेंगे विभो मापी की मीटर सेतु एक ऐसा परिपत है जिसके द्वारा किसी परिपत में सामिल चालकतार के अग्याद प्रतिरोध की गरना की जाती है और बच्चों विभो मापी विभो मापी सिल का बिद्टु तुहाद बल पजपत का विभोवांतर मापने वाला उकरण है मीटर सेतु के लिए ज्याद प्रतिरोध यस बराबर सौ माज़ सल बचयल इन्टु आर सूत्र लगेगा विभो मापी के लिए इबतायल इन्टु इसमालयल लगेगा कौन क्या है सब बता दिये हम इसमालयल कहता रहेगा सवालों में कि धारा मापी में सुनने विच्चर किस्तती फ़ला संटिमीटर पर मिलती है तो ये इसमालयल है अब उसके बाद जो है कैटन आर का मतलब प्रतिरोद बाक्स से जितना प्रतिरोद निकाला जाए प्रतिरोद बाक्स से जितना प्रतिरोद निकाला जाए वो कैटन आर का मान रहेगा और इका मतलब जो सेल प्रमारिक दिया रहेगा प्रमारिक सेल का बिद्दुत वाहत बल हाँ बच्चों इस तरह से आपने देखा बिभाव मापी और मीटर से तू परिपर कि ये दो सूत्र हमने लिखे हुए हैं अब इनी सूत्रों पर सवाल लगेंगे चार पांस वालिस सूत्र पर चारे पांस वालिस सूत्र पर किरियर हो जाना चाहिए अग्याद प्रतिरोद ग्याद करने का सूत्र मीटर से तू परिपर के लिए यस बराबर सव माइनस यल बटेयल गुड़े आर जैसे कहेगा एक प्रतिरोद बाक्स में दसों का प्रतिरोद निकाला गया वो आर की जगह पर उसकी वैलो लिख देना है दारा मापी में इतने सहमी पर विच्छेप मिलता है यल की जगह उसकी वैलो लिख देना है ओके और अगर विभो मापी का केस रहेगा तो इबटायल इंटु यल यल है किसी सेल का विद्धुत वागबल और यल है परिपर की पूरी लंबाई इसमाल यल जहां से सुनने वि पृच्छेप की जिस्तिती प्राप्त होने वाली बैलो अब बच्चों सवाल नंबर हम पढ़ते हैं 63 एक दिये गए तार का ध्यान से सुनियेगा एक दिये गए पार का प्रतिरोद मीटर से तुसे ग्याद करने के लिए बाईयोर के रिक तस्थान में लगे प्रतिरोद ब बआठकरनी हो तब प्रतिरोध बाक से कितना प्रतिरोध निकालना होगा तो प्यारी बच्चों दो पार्ट इसमें हैं बारी-बारी से दोनों पार्ट लगाते हैं और आप देख रहे हो कि मात्र एक ही सूट्र पर भीतर सेतू की सवाले हैं जैसे सवाल नमर् 3.8 आपके सामने प्रस्थ उठैर देखे जरए कुछ नमर् 3.8 जान दीजेगा सवाल सब्सक्राइब कर दिये गए तार का प्रतिरोद गयाद करने के लिए प्रतिरोद बागस से दो उम का प्रतिरोद लेने पर कर दिया और धारे मापी मेंस चालिश सयमी पर मिलती है दारा मापी में जो विश्य किसले लिखते हैं इसमाल एल से कोशन कह रहा है कि तार का प्रत्रोद बताओ खर से निकाल दें वही शुत्रवाद इसलिए क्या सुत्रवाद कोई बोलेगा नहीं क्या सुत्र था सौ माइनस यार बड़े यार इसे मेलू रखते हैं तो अब यहां पर गौर से देखिए सौ के माइनस चालिस याल मतलब चालिस बुड़े आर बतलब दो अचा एक चीज और यहां बेटा हम चाहें को मीटर गरम बदल भी सकते हैं लेकिन यहां यहां यह जो सूत्र बना है इसमेल सिंटीमीटर में है क्योंकि सो गयरा लिखा गया था तो याद करो अब यहां सो में से चालिस के इसाज और इसको दो से भाग देंगे 20 25 तेयां साथ 3 ओम प्यारे बच्चों वह हमारा जो प्रतिरोध है तार का 3 ओम आ गया एक पाइथ आ गया इसे में आधा पाइथ तावर दिया अठरनीक तवाल रहे नहीं सुनना साथ सेमी पर सोने बिच्छे मिले किसके लिए प्रतिरोध बात्स से कितना साथ सेमी और आप से आर पूछ रहा है आर क्या होना चाहिए यस तो आ ही गया है यह इस फिल लगा दो यस बराबर सो माइनस यल वर तेयाल पूरे आल एको यस की जगह क्या राइक करते हैं सो माइनस यल की जगह और हमारा आर ही अग्यात है आजाएगा कि नहीं जोर से बूलो आजाएगा पिंचा गुड़ा करो साथ दियाए नहीं मानोगे सौ में ससाड़ गए नीचे आएगे बराबर आर बोले तो आर बराबर चालिस से का बान दे जाएगे चार अणाई नहीं चार साड़े चार उना होई यह आगे हमारे साड़े चार ओम का प्रतिरोदे निकाले उस जो है प्रतिरोद वास से तो भी छे पिस्तिती सार सेमी पर मिलेगी कोश्चा नमर चार साठ दिखाये गए चित्र में मीकर सेतु के तार के लंबाई साठ सेमी है जब एजे बराबर साठ सेमी हो तो धारा मापे में बिच्छेट नहीं होता आर कामान बताओ तो देखो एक फोटो बनी हुई है कोश्चन इसी पर जो है फोटो बना के दे दिया है बस आपका IQ चेक कर रहा है याँ थोड़ा अग्यान वाले हैं कि अग्यान वाले हैं यहाँ पर देखिए एक दस ओम का प्रतिरोध लगा है प्यारे बच्चों और यहाँ पर एक अग्याद प्रतिरोध है यहाँ एक धारा मापी है आइसे देखिए फोटू कर नहीं है A, B, J आइसे चित्र बना है यहाँ B है जाउंकी स्विच है सेल है सभी को दिखाई दे गया को का यहाँ जो है अज्यात है क्रतिवोद मालूम नहीं है आर ओम लिखा है क्या लिखा है बीचा A, J बराबर सार से नहीं यहाँ तक बिच्छे पिस्थिती सार से नहीं धारा मापी में सुनने बिच्छे पै देखो यह यल हो गया है कि नहीं यल हो गया है ना याद है मीचा से तुपजपर नहीं याद है याद करो देखो ये पॉइं्ट धार मापी की positivity जहां रहती थी जहां सर्व मिल्ता था जो है क्या होता था यहां पर p होता था क्यों यहां पर होता था यहां थे तो अब ग्यार प्रत्रोगार निकाल ला है अभी अभी सुतर बताएं है उसे सुनका प्रियोग कर लो तो अभी भी सुनका उसे सुनका क्या करने बेटा प्रियोग करने क्या होता है सुनका बताई थे भी देखो यहाँ यह की बज़ा क्या रहेगा सौ माइनस यल बटे यल उड़े जोप्रति रोग दीख रहा हो मानोगे जिरूवम जिरूवम सामे सार गये दूई तियाईट छार दूई जिसाम में चालिज बीज बतर तीनों में दान सार इन डाउट भगवान का नाम लीजिए कोशन नमर पाई सार तीन बॉल्ट की एक बैट्टिस जिसका अंत्रिक प्रत्रोद एक ओम है एक बिसर्पी तार से जोड़ी गई है जिसके लंबाई साव सेमी वो प्रत्रोद पाँच ओम है एक बोल्ट मीटर जो नगड़े धारा लेता है तार की साव सेमी लंबाई के भी जोड़ा गया है बोल्ट मीटर का पाठ्यांग बताओ तो इसका भी पाठ्यांग क्या होगा प्यारी बच्चों जैसे जैसे कहता जा रहा है वैसे वैसे करते जा रहे है तो ध्यान जीजिए सवाल नमबत 65 है न आख समझने का प्रयास करी थोड़ा टेकनिकल है तीन बोल्ट की एक बैत्री जिसका आंत्रिक प्रतिरोद एक उम है प्यारी बच्चों तीन बोल्ट की एक बैत्री है और इसका आंत्रिक प्रतिरोद एक उम जो जो दिया है आपके सम्मुक लिख रहे है देखो तीन बोल्ट की एक बैत्री बना दिए एको मांतिक पर जुरूत बना दिये एक बिसरपी तार से जोड़ी गई है किस से जोड़ी गई है बिसरपी तार से जिसकी लंबाई सौसेमी है ये सौसेमी लंबे तार से जोड़ी गई है जैसे ये ए, बी सौसे जोड़ा जाता है आप जानते ही हो और इसका प्रतिरोध इस तार का प्रतिरोध आर बराबर पांच गोंग इस तार का प्रतिरोध कितना है एक बोल्ड मीटर जो नगर धारा लिखता है तार की सार सेमी लंबाई के बीच जोड़ा गया है तार की सार सेमी लंबाई के बीच यहां जो है एक बोल्ड मीटर जोड़ दिया गया है ऐसे इधर क्लियर सार सेमी लंबाई पर तार के जो है बोल्ड मीटर जोड़ दिया बोल्ड मीटर का पाठ्यांग बताओं यहां पर इसका बोल्डेज क्या होगा यह बचाना है और यदि बोल्ड मीटर का प्रतिरोध देर सो ओम हो तो पाठ्यांग क्या होगा तो इसी बोल्ड मीटर का प्रतिरोध बताना है बेचा जान दिजेगा इसी बोल्ड मीटर का प्रतिरोध बताना है दो कंडिशन में जब की पहले जो है प्रतिरोध नहीं दिया है और दुबारा जब की प्रतिरोध दे लिया है से जो जो है कितनी अधारा इस प्रतिरोध में ने जी जा रहा है कितनी धारा इस प्रतिरोध से में जी जा रही है सेल से धारा देखिए जरा सेल से धारा जारे बच्चों सेल कितनी धारा दे रहा है प्रतिरोध में यह निकानना चाहते हैं सेल से धारा क्या होता है सुप्रयाद करिए धारा आई बराबर बी अपाना लेकिन आई जानना है तो E बटा R प्लस R कोई दाउट नहीं जोग अभी यहाँ पर देखो E बिल्दुक वहाद बल प्रत्रो और पांच ओम इस्टार कहा है आंतर प्रत्रो देखा है तीन बटा चा एक बटा दो माने दसमलो पांच हैंट लिए इस्टार के लिए तो कितना पता लग गया बेटा दसमलो पांच एंपियर की ये धारा है इस्टार के लिए कितनी धारा है यहाँ से दसमलो पांच एंपियर की धारा आई अब यहाँ पर धारा जो है ये बोल्ट मीटर केवल इतनी दूज 60 cm की लंबाई पर लगा है किती लंबाई पर लगा है बीटा 60 cm की लंबाई पर लगा है इसका हमें पाठ्यांग बताना है आप देखो कई तरह की कंडिसन से लगा सकते हो आप चाहो चुकि हमें आई आ गया है हम साथ से भी लंबाई के लिए निकाल लें अगर प्रतिरोद, सौ से भी लंबाई का प्रतिरोद पांच हो हम है, तो साथ से भी लंबाई का प्रतिरोद अगर हम निकाल लें, आर आ जाए और आई पहले से हैं, भी वराबर आई इंट्रुआर कर दें, ख़र से आन पर आ एक तरीका ये और दूसरा तरीका इसको लगा तेले तब देखलो समझो जरा 60 सेनी लंदाइगmek तक का प्रतिरोध कहां तक का प्रतिरोध थे रहरा कि रखचो पूरे 100 सेनलंबाइगे प्रतिरोध ने यह तो यहां देखिे जर रा आएक की नियंब", सुनिये, हमके साथ संते बीं लंबाई के पत्रोथ पांच उंद्गाइए झालाच पंद्धिर्ण साथ संते लंबाई के सब्सक्राइगा, ये तीन हो मा जाएगा कैसे मालूँ साथ पंचे तीन सो सुधान के तीन आएगे इसलिए बोल्ट मीटर का पाठ्यान किसका पाठ्यान बेटा बोल्ट मीटर का पाठ्यान अपने आप समझो बोल्ट मीटर विभोन आपता है वी बराबर आई इंटू वी बराबर क्या होता है नारा कितनी आई है आर कितना आया एक दसम्दू पाठ बोल्ट आंसर आगया एक कंडिशन ही हो गया दूसरा कंडिशन कह रहा था इसमें देखो आगे एक चीज़ और पूचा है कि अगर बोल्ट मीटर का प्रस्रोट देर सो बोल्ट मीटर का प्रतिरोद कितना हो तीनों हिया बार देर सों हिया लग जाए तो समांतर करम दो गें दो नहीं हो जाए अजब समांतर करम दो गें तो तुल लिए प्रतिरोद से निकाल ले नहीं समझे यहां पर देखो यहां दिजिए गाल यहां दे बोल्त मीटर का प्रतिरोद अभी तक नहीं था प्रतिरोद यह कांसर आगया यह जो है बोल्त मीटर का प्रतिरोद देर सो ओम हो तो जैसे यहाँ चित्र बनाए हम इसे देर सो कर दे यहाँ तक कितना प्रत रोज है तीन और यहाँ कितना है तो दोनों का काउंसल सयोजन करेगी इसलिए तुल प्रति रोज अगर हम आर डैस माने तो वन अपान आर डैस बराबर वन अपान देर सो प्लस वन अपान इडर क्लियर समझा रहाएंग नहीं वन अपान आर डैस बराबर देर सो नगुत्तम हुआ एक बार जाए हैं यह पचास बार नहीं मज़ा मैं तो आर डैस बराबर एक सो पचास परते इसलिए बच्चों बोल्ट मीटर का पाठ्यान हमको तो बोल्ट मीटर का पाठ्यान चाहिए ना अब अगर आप पाठ्यान जानना चाहें तो भी वराबर आई तो आई तो दसनलों पाँचन पी जा रहे थे ना अवार कितना आ गया है गौर से देखिए, अगर अभी ये पचास होता, पचास दिया ही डेल सो, तीन पच्छे पंदरा गिर हाई जात किना है, लेकिन ही आप एक्क्यावान हाई, एक्क्यावस भाग देवा तो तीन से कम होता रहा है, दूर दसम्लो नौ अगेरा है, और जब हमें गुड़ा कर रहा पांच से, पर जो उन पांच आए बया, एक दसम्लो नौ पांच थोड़के कम है, तो नौ चार हो रहा है, आइसे न दो है, तो कल्पूलेशन कर बया जा, भाग ले पर एक दसम्लो चार आफ पांच, ये आंसर आजाएगा बोल्ट, तो दोनों आजाए बया, एक बार समझ लेजिए जरब यहां जो है एक 170 लंबा न इसकी 6 लंबाई पर बोल्ट मीटर लगा दिया गया भूरे तार का प्रत्रोज पाई जुन था कितने तार का प्रत्रोज 3 विया ना इस प्रत्रोज 3 विया न वहारा न भाय Takes इदर कोई प्रचिरोध नहीं है लेकिन जब प्रचिरोध लग गया तो मिलाद प्रचिरोध इतना आ गया और थब पाठियांज यह आजाएगा इदर क्लिए वेच्छों बच्छों समझ आया प्रस नंबर शाचट किसी विभाव मापी में 1.0182 बुद्धुत वाहत बल के सेल के लिए संतुलन मेंदू 349.4 सेमी पर प्राप्त होता है विभाव मापी की विभाव प्रमर्ता बताईए प्यारी बच्चों ये विभाव मापी की सवाल 2016 और 2018 में आई थी तो यहाँ देखे जरा कुशन नंबर शाचट कह रहा है ध्यान सुनिए सबी लोग सुनिए गर एक सल 1.0182 बॉल्ट वाला है किसी सल का बिदुत वाहत बल 1.0182 बॉल्ट दिया है और जब इसे यूज करते हैं तो किसी विदुत वाहत बल वगएरा को नापने के लिए तो धारा मापी में संतुलन इस्तिते 349.4 सेमी पर मिलती है आप जानते हो धारा मापी में जिपनी दुरी पर संतुलन मिलता है उसे इस माल एल्ग से देख करते हैं यहां तक समझ में आए बेकर तिर कह रहा हैं कि विभाव प्रवर्था बताईए विभाव मापी का सभी को बताना चाहूंगा कि विभाव मापी के विभाव प्रवर्था विभाव प्रवर्था बच्चों के से लिखा जाता है और विभाव प्रवर्था के बराबर E बटा यल होता है सुपर तो यहां संतुलन इस्तिते विभो मापी के लिए है इसलिए इसमाल यल लिखे है नहीं तो अगर सेल की विभो परवनता कैता है तो कैप्टल यल लिखते है निमाग पे ध्यान देना इस बात का तो यहां कैप्टल E है 1.0182 इसमाल यह लगए 3.394 यह उपर बोल्ट है नीचे मीटर इसको मीटर में बना लिए है इसलिए 3.394 तो उसे भाग दे दिये है अब आप इसका भाग दे देंगे जब बच्छों भाग दोगे तो दसमलो तीन बाग जाएगा तीन क्रिकर नाव एक दस ठीक है तो दसमलो तीन बोल्ट प्रतिमीटर सच बताओं आंसर आगया कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोजार सोला हो दोजार इठारा माया का अगला प्रस्वड़ रहे हैं कुछने बस सरसट 67 किसी विभाव मापी के तार में धान दिजेगा किसी विभाव मापी के तार में प्राथिमिक परिपद द्वारा एक निश्चित विभाव प्रवरता इस्थापित की गई है दिदियक परिपद में जुड़े एक मानक सेल 1.018 वोल्ट तथा एक अगया सेल के लिए संतुलन विंदो 305.4 तथा 450 सेमी पर प्राथ होते हैं बताओ विभाव मापी के तार में विभाव प्रवरता क्या है तता अगया सिलका विद्दुत वाहग बल क्या है देखो वेचा इस कुश्चर में दो पार्ट है तो आप दोनों पार्ट ध्यान देजिएगा तो समझ आ जाएगा दोनों पार्ट ध्यान देंगे आप सभी लोग देखो जरा दोनों ही पार्ट बता रहे हैं कुश्चर में सरस्थ है ध्यान से सुनिएगा विभाव मापी में एक निश्चित विभाव प्रवरता इस्थापित की गया या मानक सिल का विद्दुत वाहग बल एक दसम्लो जीरो एकाथ बोल्ट है मानक सिल का विद्दुत वाहग बल कितना है बेटा और अग्याद सिल दो दो सिल है एक सिल के लिए संतुनन इस्थिति यल्वन आ रही है तेन सो पांच दसम्लो चार से नी कितना आ रही है बेटा 350.4 और दूसरे सेल के लिए दो-दो सेल बरने हैं 450 सेली सवाल अब आपको समझाना चाहूंगा कि कोई एक जो है विभो मापी है और जो विभो मापी है उसने निश्चित विभो प्रवर्ता सेट अप की गई है निश्चित है आईसा कोउच्चन कहे रहा है ना कहिता तब भी हम जानते विभो प्रवर्ता यह कैसी बला है जो कभी बदलते ने काष्काइन पड़ है तो विभो प्रवर्ता फिक्स है और इस जो है पन्ठाट में दो सेल है एक मानक सेल जिसका voltage पता है 1.018 volt और दूसरा अध्याद voltage वाला cell है अध्याद voltage वाला माने उसका voltage पता करना होगा और विभाव प्रमार्था भी पता करना है इस पड़्पत में सवलाल समझ में आ गई एक बार फिर से देखो कि कोई एक जो है विभामापी है जिसकी विभामापी है जिसकी विभामापी है और इस विभामापी में एक सेल मानक सेल इतने वोल्टेज वाला लगा है और इसके साथ एक सेल जो है अग्याद वोल्टेज वाला लगा है जिसका वोल्टेज नहीं पता है और विभामापी को जब इस्ते हैं कि अधे लेटो्ध क्वेराम प्रवारता बताओ दूसरें बुल्टेज बताओ बारी बारी से इधार देखो ब्यों प्रहुर्ता सभी साथ के जाने संवी के बराबर जक्की एफिक्स है नहीं बदलेगी दोनों सेलों के लिए भी वह प्रवरता वहीं आएगी तो देखो जरक के बराबर क्या होगा यह और यह पता है तो एवन अपान एवन एवन की जगाए एक दसम्लो जीरो एक आच यह देखो सेंटिंग मीटन ने है मीटन बदल सब्सक्राइब कृष्ण कर्याम से Streetा क् मैंने एक बुटा तीन बौन सेंटिंगर लिख सकते हैं एक अंसर आगया दूसरा घंट की वाराबर क्या होता है यह आइड ऐ होगा क्य है कि हमें सबींशतीर के इवन बता है अलोवन दूसरे screens के लिए और अगर हम इससे E2 जानना चाहें तो के E2 E2 यह आया है और E2 का मान कितना है 450 माने 4.50 मान दे दिजिए 1.5 बोल्ट तो दूसरे सिलका बोल्टेज लगवक 1.5 बोल्ट आ जाएगा और गुड़ो प्रवर्टा इतनी आ जाएगी